तो इस पार्ट की शुरुआत में दाबुन घर आती है तो उसकी मॉम उससे पूछती है कि तुम किसी के कॉल आने पे इतने भाग के क्यों गए थे? तो वो कहती है कि मॉम, मैं एक लड़के को पसंद करती हूँ। तो उसकी मॉम बहुत ही खुश हो जाती है और कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम कभी डेट करोगी और ये तो बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। तो वो सैड होके कहती है कि बट मैं किसी और को डेट कर रही हूँ। फिर भी उसकी मॉम बहुत ही खुश हो जाती है और कहती है तुमने तो अपनी ट्विन सिस्टर को ही पीछे छोड़ दिया। तो फिर अगले दिन गोइरा के हाथ में चोट लगने के वजह से डायरेक्टर हेसुंग को कैप्टन बना देते हैं और कहते हैं कि कोई अगर तुम्हारी बात ना माने तो मुझे बताना। तो फिर नेक्स्ट सीन में टीचर सबको बताती है कि जिनके पास स्टूडेंट आईडी नहीं है वो यूनिवर्सिटी नहीं आएगा और ये बोल के वो चली जाती है। तो दाबुन अचानक से देखती है कि उसकी सीट पर गोइरा बैठा है। तो दाबुन कहती है कि तुम तो इस क्लास में नहीं आते हो। तो वो हाथ दुखने का नाटक करने लगता है और कहता है मेरे हाथ में लगी हुई है इसलिए मैं वॉलीबॉल नहीं खेल सकता। तो मैंने सोचा कि तुम्हारे पास ही आके टाइम पास कर लूँ। गोइरा उसको क्लास स्किप करके मूवी देखने के लिए बुलाता है, लेकिन वो मना कर देती है। तो वो थोड़ा सा सैड हो जाता है। तो फिर नेक्स्ट सीन में गोइरा अपने हाथ की पट्टी की वजह से खाना नहीं खा पा रहा था। तो वो पट्टी खोल देता है तो सारे बॉयज हैरान रह जाते हैं। तो क्योन कहता है कि बेस्ट एक्टिंग का अवार्ड तो गोइरा को ही मिलना चाहिए। और जिन्हा कहता है कि तुमने हमें धोखा दिया। तभी वहाँ पर हेसुंग आ जाता है और उसको भी ये सब पता था। तो बॉयज तो और ज़्यादा हैरान रह जाते हैं। तो गोइरा कहता है कि मेरी वजह से तुम कैप्टन बने हो, अब तो बता दो कि तुम क्या कहने पे कल आए थे। तो वो उसे अपना फ़ोन दे देता है और कहता है खुद ही मैसेज पढ़ लो, और वह चला जाता है। तो उसमें लिखा था कि अप्पा गोइरा ना दाबुन को ड्रिंक करने के लिए फोर्स कर रहा है और दाबुन आपके पास जाने के लिए बहुत ही रो रही है। तो गोइरा उसे छोड़ के चला गया और मुझे नहीं लगता कि दाबुन को यहाँ अकेला छोड़ना चाहिए था, क्योंकि ये जगह बहुत ही खतरनाक है। तो कियोन और बुनियोंग कहते हैं हमें भी दिखाओ ना, हमें भी दिखाओ ना। तो गोइरा छुपाने लगता है और उसे बहुत ही एम्बेरसिंग फील हो रहा था। तो फिर गोइरा हेसंग के फ़ोन से दाबुन को मैसेज करने का सोच रहा था कि ये पता करने के लिए कि दाबुन हेसंग को लाइक करती है कि नहीं, लेकिन उसको ये सही नहीं लग रहा था। तो वो बुनियोंग से मैसेज करवाता है और कहता है तुम लिखो कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। तो सब लोग हैरान हो जाते हैं। तो गोइरा बुनियोंग को आगे टाइप करने का कहता है कि तुम मेरे बारे में क्या फील करती हो, अभी आंसर करो। तो दाबुन रिप्लाई करती है कि तुम कौन हो, प्रैंक मत करो। तो गोइरा पागलों की तरह हंसने लग जाता है और कहता है कि ये तो हेसंग का फ़ोन है, फिर भी उसे कैसे पता चला कि कोई उसके साथ प्रैंक कर रहा है। अच्छा ऐसा होगा कि दाबुन हेसुंग को बहुत ही अच्छी तरह से जानती है इसीलिए। तो उधर दाबुन सोच रही थी कि हेसुंग ऐसा मैसेज नहीं कर सकता, लेकिन फिर मुझे हेसंग के फ़ोन से मैसेज किसने किया। तो फिर नेक्स्ट सीन में गोइरा जा रहा था तो एक कार एकदम उसको छू के गई और वो बाल बाल बच जाता है। तो उस कार ड्राइवर को वो बहुत ही चिल्लाता है। तभी उसको याद आता है कि उस दिन जो कार दाबुन को ठोकने वाली थी वो तो हेसुंग की कार थी। तो वो सीधे हेसुंग के पास जाता है और कहता है तो तुमने ही दाबुन और मुझे मिलाया था। तो हेसुंग को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो वो कहता है कि तुम ऐसा काम मत करो जिससे सीन क्रिएट हो जाए। तो वो उसका फ़ोन लौटा के कहता है मैं तो तुम्हें बस थैंक्स कहना चाहता हूँ। तो उसको फिर भी समझ नहीं आता कि वो कहना क्या चाहता है। तो फिर रात को गोइरा दाबुन के घर आता है तो उसकी मॉम कहती है कि वो बाहर गई है। तभी सामने से उसकी ट्विन सिस्टर आरएम आ रही थी।
तो गोयरा को लगता है कि वो दाबुन है तो वो जल्दी से जाके उसे किस कर लेता है। तो एरम भी कुछ कहती नहीं और वो भी किस करने लगती है। तभी पीछे से दाबुन आ जाती है और वो उन दोनों को किस करते तक एकदम सॉफ्ट में आ जाती है। तभी गोयरा की नज़र दाबुन पे जाती है तो वो झटके से एरम को छोड़ता है और एकदम सॉफ्ट में आके कहता है कि दाबुन तुम हो। तो फिर अगले दिन ट्रेनिंग के समय गोयरा सॉफ्ट में मैच पर लेटा हुआ था। तो सब लोग सोच रहे थे कि इसे क्या हो गया है। तो वो एकदम से उठता है और बहुत ही ज़ोर से चिल्लाते हुए वहाँ से भाग जाता है। तो सारे प्लेयर इंक्लूडिंग हेसुंग भी सोच रहा था कि ये पागल तो नहीं हो गया। तो फिर नेक्स्ट स्टेशन में गोयरा हिम्मत करके दाबुन को फ़ोन करता है और कहता है कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। तो फिर वो उससे मिलने जाता है तो दाबुन उसे ऑकवर्ड फील नहीं होने दे रही थी। तो गोयरा से पूछता है कि तुम्हें कल रात को क्या फील हुआ था? तो वो कहती है, बस वो एक मिस्टेक थी और कुछ नहीं। तभी उसकी नज़र उसके हाथ की तरफ़ जाती है। तो वो कहती है, इसमें तो चोट लगी थी ना? तो वो सब कुछ सच बता देता है। तो वो इतना ज़्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करती है। तो गोयरा बहुत ही खुश हो जाता है कि आखिरकार सब कुछ ठीक हो गया। तो फिर रात को गोयरा उसको घर छोड़ने आता है। तो फिर दाबुन अपने रूम में जाती है तो उसकी मॉम आती है और कहती है, मैंने अभी देखा कि तुम जिसे लाइक करती हो या डेटिंग कर रही हो, वो तुम्हें अभी घर छोड़ने आया था। तो वो कहती है, मॉम, परेशान मत करो ना। तो वो कहती है कि तुम गोयरा को लाइक करते हो, लेकिन हैसंग गुड लुकिंग है तो तुम गोयरा को भूल जाओ और उसे ही लाइक करना स्टार्ट कर दो। तो वो कहती है कि मॉम, मैं हैसंग को लाइक करती हूँ और गोयरा को डेट कर रही हूँ। तो उसकी मॉम एकदम शौक में आ जाती है और कहती है कि ये नहीं हो सकता, तुम अभी का अभी ये स्टॉप करो। तो दाबुन परेशान हो जाती है कि अब मैं क्या करूँ। तो फिर अगले दिन हेसुंग क्लास में जा रहा था तो उसके आगे पीछे लड़कियों की भीड़ लगी हुई थी। तो दाबुन ये सब देखकर सोचती है कि लगता है वो मुझे भूल रहा है। तो फिर गोयरा दाबुन के क्लास के बाहर इंतज़ार कर रहा था, लेकिन दाबुन तो अपने ही धुन में आ रही थी। तो गोयरा उसको रोक के कहता है, कुछ हुआ है क्या? तो वो एकदम से गोयरा को देखती है और कहती है कि सीनियर आप नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। तो फिर रात को दाबुन अपने घर के अंदर जा रही थी तो उसे गोयरा का कॉल आता है। तो वो सैड थी, फिर भी उससे हंस के बात करती है और उसे पता नहीं चलने देती है कि वो सैड है। और जैसे वो कॉल कट कर देता है तो वो बहुत ही ज़्यादा सैड हो जाती है और ये चुपके से हेसंग देख रहा था। तो दाबुन को सैड देखकर वो भी सैड हो जाता है। तो फिर अगले दिन हेसुंग देखता है कि गोयरा और दाबुन साथ में जा रहे हैं। तो हेसुंग सैड होकर उसके साथ बिताए हुए सारे पल याद करने लगता है। तो फिर हेसुंग को अपने डायरेक्टर का कॉल आता है और कहते हैं कि तो तुम अपने सेमेस्टर को यहीं पर रोक रहे हो। तो वो हैरान होकर कहता है कि ये किसने कहा? तो डायरेक्टर कहते हैं, ये तो तुम्हारे डैड ने किया है। तो फिर हेसुंग ऑफ़िस में जाता है तो सर उसे कहते हैं कि तुम्हारे पेरेंट्स की इजाज़त नहीं है तो हम तुम्हें यूनिवर्सिटी में कैसे रख सकते हैं? तो वो कहता है, लेकिन मैं पढ़ना चाहता हूँ। लेकिन सर नहीं मानते क्योंकि उसके पेरेंट्स की इजाज़त नहीं है। तो वो भी कुछ नहीं कर सकते थे और उसे विड्रावल का फॉर्म देते हैं और जाने को कहते हैं। तो फिर हेसुंग सैड होके जा रहा था तो उसके पास टीचर भाग के आती है और वो उसे दाबुन और उसकी फ़ोटो देती है, जो कि उन्होंने यूनिवर्सिटी के लिए एक साथ खिंचवाई थी। तो यहाँ टीचर उसका फॉर्म देख लेती है और कहती है, क्या तुम जा रहे हो? तो फिर नेक्स्ट स्टेशन में हेसुंग अपने डायरेक्टर को कहता है, डैड ऐसा कैसे कर सकते हैं? मुझे वॉलीबॉल नहीं खेलना है, इसलिए डैड डिसाइड करेंगे कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। क्या वो मेरा जीना मरना भी डिसाइड करेंगे? तो डायरेक्टर तो गोयरा से भी बड़े एक्टर है। वो अपना रोना स्टार्ट कर देते हैं और कहते हैं कि तो तुम्हें लगता है कि तुम्हारे डैड तुम्हारा लाइफ डिसाइड करते हैं तो जाओ तुम अपनी ज़िंदगी जी लो और क्या।
और उधर हेसुंग की क्लास टीचर सारे टीचरों को चिल्ला रही थी कि आप लोगों ने ऐसे कैसे उसको जाने दिया, वो तो जाना भी नहीं चाहता था। तभी वहाँ पर दाबुन आ जाती है और कहती है, टीचर आपने अभी मुझे बुलाया। तो वो उसे फ़ोटो की जगह गलती से हेसुंग का फॉर्म दे देती है। तो वो देखकर एकदम शौक में आ जाती है और भागकर बाहर आकर उसको कॉल करती है और मिलने को बुलाती है। तो वो कल मिलने को कहता है, लेकिन वो नहीं मानती और कहती है कि मुझे अभी मिलना है। तो फिर हेसंग अपनी कार टर्न करके यूनिवर्सिटी की तरफ आता है और इधर ताबुन सोच रही थी कि आज मैं तुम्हें अपना लव कन्फेस कर दूंगी, बस उससे रिजेक्ट होने का डर था। तभी वहाँ पर हेसुंग आ जाता है तो दाबुन जल्दी से जाके उसको हग कर लेती है और कहती है कि प्लीज़ तुम मत जाओ हेसुंग, मैं तुम्हें लाइक करती हूँ और मैं एक मिनट भी तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। तभी वहाँ पर गोइरा आ जाता है तो हेसुंग दाबुन को पीछे करता है। तो गोइरा दाबुन को अपने पास बुलाता है लेकिन वो नहीं जाती है। तो गोइरा उसका हाथ पकड़ के खींचता है लेकिन हेसुंग भी उसका हाथ पकड़ लेता है। तो गोइरा गुस्से में कहता है कि वो मेरी गर्लफ्रेंड है ना कि तुम्हारी, और मैंने बार बार तुमसे पूछा था कि वो तुम्हारी गर्लफ्रेंड है क्या, तो तुमने ना कहा था, तो अब ऐसा क्यों कर रहे हो। तो दाबुन कहती है कि मैं इसे लाइक करती हूँ और मैंने पहले इसे कहा। तो गोइरा अब कुछ भी नहीं कहता। तो फ्रेंड्स ये पार्ट यहीं पर ख़त्म हो जाता है।